दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं अपने बवासीर के मस्सों से तो इस वीडियो को पूरा देखना। आपके बवासीर के मस्से चाहे खूनी वाले हों, बादी वाले हों, या फिर आपके बवासीर के मस्से बाहर निकले हुए हों, या मस्से जैसे बहुत बड़े बड़े मस्से होते हैं वैसे हों, कैसे भी बवासीर के मस्से हैं जड़ से ख़त्म होंगे इस नुस्खे से। आपको करना क्या है, सबसे पहला नुस्खा तैयार करना है। मैं इस वीडियो में आपको दो तरीका बताऊंगी और दोनों तरीके आपको इस्तेमाल करना है और आप देखना फटाफट से आपकी बवासीर के मस्से अच्छे हो जाएंगे, यानी कि सूख करके झड़ जाएंगे और जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो वीडियो पूरा देखना है, तभी आप इस्तेमाल करना, इसकी बिल्कुल मत करना, ठीक है। चलिए अब मैं बताती हूँ आपको सबसे पहला नुस्खा। सबसे पहला तरीका ये है मस्सों में लगाने के लिए आपको क्या करना है, लेना है जैतून का तेल। यहाँ पे मैंने एक चम्मच तेल जैतून का ले लिया है। अब जैसे कि आपके पास में जैतून का तेल नहीं है तो इसकी जगह पर आप कैस्टर ऑयल ले सकते हैं, आप सरसों का तेल ले सकते हैं, और सरसों का तेल ना हो तो नारियल का तेल ले सकते हैं, बस, ठीक है। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, लेना है पुदीन हरा की टैबलेट। पुदीन हरा की टैबलेट आप सभी लोग जानते हैं कितना इसका जो ऑयल होता है कितना ठंडा होता है। आपके बवासीर के मस्सों में जो सूजन होती है, जो खुजली पड़ती है, जो जलन होती है, देन देयर ख़त्म होगी, देन देयर, क्योंकि इसमें होता है पेपरमेंट, इसमें पुदीने के बाद, और पुदीना खुद से ही ठंडा होता है, ठीक है। तो आप जैसे ही इसको अपने मस्सों पे इस्तेमाल करोगे, आपकी खुजली, दर्द, सूजन आप देखना देन देयर आराम मिलेगा। क्योंकि जब बवासीर के मस्से होते हैं तो उसमें खुजली बहुत भयंकर पड़ती है, ऐसा लगता है खुजाते ही रहो। मुझे भी हो चुका है, ऐसा नहीं मुझे नहीं हुआ, मुझे भी हो चुका है। मैंने सिर्फ और आप सच मतलब आप झूठ मानोगे, मैंने अपने ही नुस्खे से अपना बवासीर सही कर लिया, सच बता रही हूँ। विश्वास मानना तो मान लेना, नहीं तो फिर कोई बात ही नहीं है। चलिए अब यहाँ पे हमने क्या किया है, दो टैबलेट ले ली हैं, किसकी, पुदीन हरे की, पुदीन हरे की दो गोलियाँ ले ली हैं, और ये आपको मार्केट में दस बीस रुपये मिल जाएगा पत्ता। तो आपको क्या करना है, दो पुदीने की गोलियां लेनी है, लेकर के तेल में डाल, उसका जो ऑयल होता है उसको निकाल के इसी तेल में मिला देना। मिलाने के बाद में अब आप इसे अपने बवासीर के मस्सों में लगाइए, चाहे रुई से लगा लीजिए, चाहे हाथों से लगा लीजिए। अपने बवासीर के मस्सों में इस तेल को लगा करके थोड़ा सा आपको मसाज कर देना है। मसाज जब आप करोगे तो ये जो ऑयल है मस्सों के अंदर तक जाएगा। जब आप मसाज करोगे, कितना सा मसाज करना है, बस ज़्यादा नहीं, दस पंद्रह बार राउंड लगा देना, मतलब उंगली से मसाज कर देना बाहर से ही, और बस, और इसको फिर आप छोड़ देना लगा करके। अच्छा मैं आप अच्छा ये आप लगा कर देखना, आपको पता चलेगा तुरंत खुजली तो आपकी तुरंत ख़त्म होगी, दर्द में भी आपको राहत मिलेगा। सुबह जब आप फ्रेश होने जाते हैं, जब बवासीर के मस्से होते हैं, जब हम फ्रेश होने जाते हैं तो कितना दर्द होता है, है ना।
लेकिन अगर आप इसको लगाओगे, आप फ्रेश होने जाएंगे, आपको बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा, बिल्कुल भी, मैं सच बता रही हूँ। तो आपको इसको लगा करके छोड़ देना है। आपको इसे कितनी बार लगाना है? पूरे दिन में आप इसे तीन से चार बार लगा लीजिए। अगर आपके पास में टाइम नहीं है, मान लीजिए ऑफिस जा रहे हैं तो यानी कि जॉब पर जा रही है, तो आप इसको सुबह लगा लीजिए। सुबह जब आप जागते हैं उस टाइम लगा लीजिए, और रात में सोने से पहले लगा लीजिए। शाम को जब आप ऑफिस से घर आते हैं उस टाइम पर लगा लीजिए। तो तीन टाइम तो यही हो गया है। आप इसे लगाएंगे, आप देखना कितना आपको आराम मिलेगा। ये जो पुदीने की टैबलेट जो ऑयल होता है, पुदीने पुदीने का जो ऑयल होता है, ये बहुत अच्छा काम करता है बवासीर के मस्सों में। और ये जो हमने जैतून का तेल लिया है, ये बवासीर के मस्सों के क्या करता है, उसकी सूजन को ख़त्म करता है, सिकोड़ता है, मस्सों को सुखाता है, मस्सों की इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। करके देखिएगा, बहुत अच्छा है नुस्खा। आपको देखने में साधारण लग रहा होगा, लेकिन आपके बवासीर के मस्सों को जड़ से ख़त्म करेगा। अब दूसरा उपाय क्या है, एक तो मैंने बता दिया आपको मस्सों पर लगाने के लिए, ठीक है। मस्सों पर उसको लगाना है, रात भर के लिए छोड़ देना है। रात में ज़रूर लगाना है उस ऑयल को जो मैंने बताया आपको पहला नुस्खा, लगा करके रात भर के लिए छोड़ दीजिए और सुबह साफ कर लीजिए। तो तरीका मैंने आपको बता दिया है। अब दूसरा तरीका क्या है, आपको लेना है लेमन पानी। लेमन पानी कैसे, यहाँ पे मैंने इसमें डाल दिया है नींबू का रस। तो अगर आप छोटा नींबू ले रहे हैं तो एक नींबू लीजिए, बड़ा नींबू ले रहे हैं तो आधा नींबू लीजिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसमें नींबू डालना है, पानी में निचोड़ देना है और इस पानी को गुनगुने पानी में नींबू डालना है, निचोड़ना है नींबू को, पी लेना है। पीना कब है पानी को? सुबह सुबह खाली पेट, जब आप सुबह फ्रेश होकर के आएँ, फ्रेश होने के बाद में आप सबसे पहले नींबू पानी पी लीजिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप ऐसे नहीं पी पा रहे, थोड़ा सा शहद वगैरह मिला लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस पानी को पीजिए। अब बहुत से लोगों को कमेंट आएगा कि मुझे नींबू सूट नहीं करता है, या मैं पी नहीं पाऊंगा, या मुझे घुटने में दर्द होता है। तो भाई नींबू नहीं पी पा रहे तो दही खा लीजिए, बात बराबर है। दही खाइए या नींबू खाइए, ठीक है, इसमें से कुछ भी खा लीजिए। ये भी नहीं बनता तो फिर आंवला का जूस पीजिए। तरीका मैंने आपको तीन बता दिया है, जो भी आपको अच्छा लगे चूज कर लीजिए। तो आपको क्या करना है, सुबह सुबह नींबू का पानी पीना है। इसके बाद में आपको आधे घंटे तक कुछ भी नहीं खाना है। आधे घंटे बाद आप कोई भी नाश्ता करिए, बस बादी चीज़ें ना खाएं। अगर आप बादी चीज़ें खाओगे तो मस्से आपके सही नहीं होंगे भैया। थोड़ा सा परहेज करना होगा और आप देखना आपके जो बवासीर के मस्से हैं सूखने लगेंगे, आपको पहले दिन से ही आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। बस आपको कुछ नहीं करना है, बादी चीज़ों को थोड़ा सा त्यागना है थोड़े दिन के लिए। अब इस नुस्खे को आपको करना कितने दिन है भैया? इस नुस्खे को आपको करना है दस से पंद्रह दिन तक, क्योंकि किसी किसी का जल्दी सही नहीं होता है तो भैया कमेंट करने लगते हैं कि आपकी रेमेडी बिल्कुल ख़राब है और आप नुस्खा अच्छे नहीं बताती हैं।
तो आप पंद्रह दिन आराम से कर लीजिए, आप देखना आपकी फुल, कहने का मतलब है आपके bawaseer के मस्से चाहे जैसे भी हो फुल आराम मिलेगा। क्योंकि भाई ऐसा होता है सबकी तासीरें अलग होती हैं शरीर की, ठीक है ना। किसी के मस्से तुरंत निकले होते हैं, किसी के बहुत पुराने होते हैं, तो उसमें टाइम लग जाता है। तो आप लोग क्या है घबरा जाते हो कि नुस्खा अच्छा नहीं है। नुस्खा तो मैं सारे घरेलू बताती हूँ और ये हंड्रेड परसेंट फ़ायदा करते हैं, सच बता रही हूँ। बस होता क्या है कि हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा परहेज में इधर उधर कर देते हैं तो वही मसला दोबारा दोबारा से आ जाता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, नियम से 10 से 15 दिन तक इसको खा लीजिए, यानी कि इस नींबू के पानी को पी लीजिए और उस तेल को लगाइए जो मैंने बताया है। बस आप देखना आपके कैसे भी bawaseer के मस्से हो सूख करके झड़ झड़ जाएंगे, यानी ख़त्म हो जाएंगे और सारी जो इन्फेक्शन हो जाता है ना, जो पस्ता पड़ जाता है, वो भी आपका सही हो जाएगा। पहले दिन से ही आराम मिलना आपको स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें दोस्तों, शेयर।